हाय गाइस, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे जो भी स्टूडेंट्स आप लोग अगर इंप्रूवमेंट एग्जाम देना चाहते हो उसके बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं। जैसे कि आपको पता है जो JEE MAINS का नोटिफिकेशन आया उसके अकॉर्डिंग जो है 75% आपके मार्क्स होना ज़रूरी है JEE एडवांस के लिए, एंड साथ साथ आपकी काउंसलिंग में अगर NITs, IITs या ट्रिपल IT में आप admission लेना चाहते हो तो इवन दो कुछ प्राइवेट कॉलेज जो बहुत अच्छे हैं उनको भी 75% का criteria लगेगा। ठीक है, अब क्योंकि आपको ये पता नहीं था कि इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है, क्योंकि लास्ट टू टाइम से यही हो रहा था कि 75% का criteria नहीं था कोविड की वजह से, बट इस बार 75% का criteria लग गया है और आपने इंप्रूवमेंट एग्जाम्स के लिए भी अप्लाई नहीं किया, जो जैसे CBSE वाले स्टूडेंट CBSE में ही इंप्रूवमेंट के लिए अप्लाई कर सकते थे, बट आपने नहीं किया है, तो अब आप NIOS के थ्रू कर सकते हो। और इसके लिए जो है आप लोग को पहले भी हमने काफ़ी Details दे रखा है, बट आप लोग के बीच में काफ़ी क्वेरीज आ रहा था कि क्या ये वैलिड है या नहीं है, या इसके सिलेबस क्या है, इसके, अ, मतलब नोट्स वगैरह कैसे प्रोवाइड होगा, प्रैक्टिकल एग्जाम्स कैसे होगा, क्योंकि ये सब चीज़ें होता है और हम सब चीज़ें आप लोग को प्रोवाइड करते हैं। जो भी स्टूडेंट्स अभी तक हमारे साथ रजिस्टर किया हुआ है उनका जो है हमने मतलब एप्लीकेशंस कंप्लीट किया एंड then उनको आईडी कार्ड वगैरह प्रोवाइड कर रहे हैं, उनका हॉल टिकट दे रहे हैं। अब यहाँ पे कंसर्न कुछ स्टूडेंट्स का ये आ रहा है कि जनवरी में अगर हम पेपर देते हैं तो उस समय JEE MAINS है तो हमारा, अ, डेट जो है मैच हो जाएगा तो क्या होगा। तो एक्चुअली में क्या होता है, NIOS का ऑन डिमांड हम देते हैं तो on the demand of student, मतलब हम डेट अपना फिक्स कर लेते हैं कि मेरे को इस डेट को ही पेपर देना है। तो वैसे भी हम लोग आप सभी स्टूडेंट्स को यही, अ, सजेस्ट कर रहे हैं कि जनवरी में अपना JEE MAINS पे फोकस रखो, फरवरी में अपना ये इंप्रूवमेंट वाला एग्जाम दो और उसके बाद से मार्च में भी दे सकते हो, एंड then अपना फिर अप्रैल में JEE MAINS पे फोकस करो एंड उसके बाद से JEE एडवांस के लिए एंड उसके बाद से जो काउंसलिंग का प्रोसेस है वो, ठीक है। जो सा काउंसलिंग में जब आप बैठते हो तो जैसे मान लो कि आपने इंप्रूवमेंट के लिए अप्लाई किया NIOS में, एक सब्जेक्ट से लेके चार सब्जेक्ट तक के आप इंप्रूवमेंट दे सकते हो। तो अगर आपने इंप्रूवमेंट अप्लाई कर दिया, मार्कशीट आ गया अप टू फोर सब्जेक्ट का, तो दोनों मार्कशीट को आपको दिखाना पड़ता है। और वहाँ पे जो भी आपके सामने रहते हैं ना काउंसलिंग, जब फिजिकली आप डॉक्यूमेंट्स प्रोड्यूस करते हो काउंसलिंग के लिए जो भी लोग रहेंगे वो सब समझ जाते हैं, क्योंकि वो सब बहुत सारे ऐसे सिचुएशन हैंडल करते रहते हैं। आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट्स खुद से ही रजिस्टर करने की कोशिश किया एंड कुछ मिस्टेक्स करने की वजह से आप लोग के एप्लीकेशन कैंसिल हो रहा है, बाद में फिर हमारे थ्रू करा रहे हो, तो ये आपका लॉस हो रहा है। यहाँ पे आप लोग को ये सब चीज़ें करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसमें कुछ पर्टिकुलरली चीज़ें होती हैं जो चीज़ें आपको ध्यान से अप्लाई करना पड़ता है, क्योंकि ऑलरेडी आप पास हो चुके हो और NIOS से आपको इंप्रूवमेंट देना है और इम्प्रूवमेंट के लिए डायरेक्टली कोई कैटेगरी नहीं है वहाँ पे, ठीक है। जैसे ऑन डिमांड के देना है स्ट्रीम 4 आपको पता चल गया, लेकिन अंदर जाके आपको क्या क्या Details प्रोवाइड करने हैं वो चीज़ें आप नहीं कर सकते। एंड इवन दो हम लोग अगर हमारे थ्रू कराते हैं तो क्या बेनिफिट्स है वो जान लेते हैं। आपको हम सिलेबस देंगे, NIOS का थोड़ा सिलेबस डिफरेंट रहता है, इलेवंथ भी पूछता है, ट्वेल्थ भी पूछता है। और ख़ास बात यह है कि ये लोग क्वेश्चन पेपर भी आपको नहीं आउट करते, ठीक है, आंसर शीट भी ले लेंगे, क्वेश्चन पेपर भी ले लेंगे, तो वो चीज़ें हमें आइडिया रहता है। जो बच्चे पहले पेपर देते हैं उनका, अ, हमें पता चल जाता है कि ये क्या पेपर्स में लिख के आ रहे हैं एंड किस तरह के क्वेश्चंस आए हैं, ठीक है। वो हम आपको फॉरवर्ड करते हैं आगे, जो मतलब थोड़ा लेट अप्लाई करते हैं पेपर्स के लिए।
ठीक है। साथ में हम आपके प्रैक्टिकल जो एग्जाम होता है प्रैक्टिकल फाइल प्रोवाइड करते हैं, तो आपको एग्जैक्टली कहीं से ढूंढना नहीं पड़ता इसमें क्या लिख के जाना है, ऐसे पूरे नंबर आ जाते हैं, ठीक है। तो प्रैक्टिकल फाइल जो हम एग्जैक्टली प्रोवाइड करते हैं वही आपको छापना होता है और वही चीज़ आप आगे प्रोवाइड करते हो, ठीक है। एंड इसके बाद से एक और चीज़ रहता है कि लाइक हम लोग आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के नोट्स दे देते हैं, लास्ट ईयर पेपर्स, आपको किसी भी चीज़ के लिए कहीं भी हसल करने की जरूरत नहीं पड़ती है, सारा चीज़ें एक ही जगह पे मिल जाता है। इवन तो चार्जेस बहुत ही कम है, ठीक है। आपके अगर एक सब्जेक्ट के लिए अप्लाई करना है या दो सब्जेक्ट के लिए, आप सिंपली जो नंबर स्क्रीन पर आ रहा है उस पर व्हाट्सअप करो, सारा डिटेल्स ले सकते हो। अगर किसी केस में आप कॉल कर रहे हो और हमारे कॉल्स रिसीव नहीं हो रहे हैं तो आप सिंपली DOON WINNER website पे जाके ज्वाइन कर सकते हो। जब आप DOON WINNER डॉट इन पे जाके और अपने आप को ज्वाइन कर लेते हो, कुछ छोटे से चार्ज पे करना पड़ता है, तो हम लोग आपको डायरेक्टली कॉल करते हैं एंड उसके बाद से आपको समझाते हैं कि क्या आपके लिए ज़रूरी है, कितने सब्जेक्ट्स का आप इम्प्रूवमेंट देना चाहिए और क्या-क्या एक्चुअल प्रोसीजर्स हैं यहाँ पे, ठीक है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, वो सारा चीज़ें हम आपको बता देते हैं। एंड इवन दो एक और चीज़ जो काफ़ी बच्चे कंसर्न करते हैं कि भैया मेरा 74 पॉइंट समथिंग था या 74.2 का एक कंसर्न आया था, और काफ़ी बच्चे जो 75, 70 से लेके 75 के बीच में काफ़ी सारे बच्चों को क्वेरीज आ चुका है, approximately thousand of students already हम लोग को व्हाट्सएप पे मैसेज कर चुके हैं, ठीक है। इसमें से जो स्टूडेंट्स आ रहे हैं जैसे 72, 74.2 है या 76 है लेकिन सेवन पी सी एम में 75 से कम है, ठीक है। तो इस केसेस में क्या होता है, बच्चे पूछ रहे हैं कि भैया अगर हमारा जो है जोसा काउंसलिंग में एक्सेप्ट नहीं हुआ तो आपके पास दूसरा ऑप्शन नहीं है, ठीक है। और जोसा काउंसिल में ये एक्सेप्ट होता है, अगर ऐसा नहीं होता तो वो लोग नोटिफिकेशन में साफ साफ बताए होते कि हम इम्प्रूवमेंट नहीं ले रहे हैं, ठीक है। तो इम्प्रूवमेंट अलाउड होता है, CBSE भी इम्प्रूवमेंट है इसलिए कराता है, और ऐसे बहुत सारे पहले भी बच्चे हैं जो इम्प्रूवमेंट दिए थे और उसके बाद से वो IITs NITs में admission लिए हुए हैं, ठीक है। तो इसके बारे में आपको बिल्कुल नहीं सोचना है, और इतना ज़्यादा चार्जेस भी तो नहीं है। अगर मान लो आपने इम्प्रूवमेंट नहीं दिया तो आपके दिमाग में फियर रहेगा कि मेरे को ना NIT मिलेगा, ना ट्रिपल IIT मिलेगा, ना कोई बेहतर प्राइवेट कॉलेज जैसे बिटसेट का भी 75% का criteria रहता है। NIOS बोर्ड एक रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड है और CBSE के कंपेयर में सेम रहता है। आपका पेपर भी केंद्रीय विद्यालय में होता है, तो आपको ये सोचना नहीं है कि NIOS एक्सेप्टेबल है या नहीं है, वो हर जगह एक्सेप्ट होता है, ठीक है। बट एक चीज़ और देखना है कि ये जो NIOS बोर्ड है वो आपके लिए नया है और आपको नहीं पता कि इसका क्या चीज़ है, कैसे प्रोसीजर्स होता है। आपको जो है हमें टेक्स्ट करना है या व्हाट्सएप पे मैसेज कर दो, या आप ज्वाइन कर सकते हो, जो बेटर ऑप्शन है आपके लिए। हम लोग डायरेक्टली आपको प्रेफरेंस ज़्यादा दे देते हैं एंड उसके थ्रू हम आपका सारा रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट कर देंगे एंड टोटली गाइड करेंगे कि कैसे आपका जो है इंप्रूवमेंट एग्जाम्स होगा। एंड ऑल्सो लाइक हम लोग काउंसलिंग फील्ड में भी हैं तो आपको काउंसलिंग में भी हेल्प करेंगे उस समय पे कि कैसे आप डॉक्यूमेंट्स को मैनेज करोगे, कैसे शो शो करोगे उनको, ठीक है। बाकी सारा चीज़ें हम मैनेज कर लेंगे। होपिंग that आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। Thank you so much.